हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हैंड की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर एक कंप्लीट स्क्वायर शेप इनकी हथेली की बनती हुई जो इंडिकेट करती है यहाँ पर काफी ज्यादा हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर आप इनकी फिंगर्स को देखें तो बिल्कुल सटी हुई फिंगर्स हैं और काफी अच्छी थिकनेस इन फिंगर्स में नजर आ रही है। और अगर हम लेंथ की बात करें तो सूर्य फिंगर की लेंथ यहाँ पर ज्यादा है। अगर हम कंपेयर करते हैं इनकी बृहस्पति फिंगर से तो सूर्य फिंगर काफी अच्छी लेंथ में, जिस वजह से व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिविटी रहती है और इस फिंगर की अच्छी लंबाई का होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल भी काफी अच्छा रहेगा। और शनि फिंगर अगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और अच्छी लेंथ में हो तो यह इंडिकेट करती है हार्ड वर्किंग नेचर को। ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पा लेते हैं। यहाँ पर जो बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, इसकी वजह से ऐसे व्यक्ति को फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में थोड़ी कमी का भी अभाव होता है, कमी का आभास होता है और इवन लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी सी कमी रहने के चांसेस रहते हैं। यहाँ पर बहुत ज्यादा वीक नहीं है क्योंकि यहाँ पर बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट जरूर नजर आ रही है, लेकिन इनका बृहस्पति माउंट बहुत स्ट्रांग है, जिस वजह से बहुत ज्यादा दिक्कतें इन्हें नहीं रहेंगी। लेकिन यहाँ जो मरकरी फिंगर है वो यहाँ पर इनकी काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर की जो लंबाई है यहाँ पर सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँचती हुई, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति के जो कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं काफी स्ट्रांग रहते हैं, एक्सट्रोवर्ट टाइप की पर्सनैलिटी रहती है। और इन फिंगर्स के ऊपर आपको बहुत ही हल्की सीधी खड़ी रेखाएँ नजर आ रही होंगी। आपको दिखाना चाहूँगा क्लोजअप में, बहुत ज्यादा लंबी रेखाएँ नहीं है, लेकिन कुछ इस तरह की शॉर्ट साइज्ड रेखाएँ इनकी लगभग सभी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हैं। ऐसी रेखाएँ जितनी ज्यादा होती हैं उतना ज्यादा शुभ माना जाता है। ऐसे व्यक्ति काफी मिलनसार नेचर के होते हैं और बहुत ही अच्छी और अच्छा स्वभाव इनका दूसरों को देखने को मिलता है। और इवन अगर फिंगर्स काफी सटी हुई हों आपस में, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल भी गैप्स नहीं है इनके फिंगर्स के बीच में, यह भी एक बहुत अच्छा योग माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी मेजर लाइंस को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं काफी अच्छा आर्च बन रहा है। कोई भी माउंट यहाँ पर लो सेट होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। सभी माउंट्स को यहाँ पर स्पेस जो है प्रॉपर मिल पा रही है, जो एक बहुत अच्छा चिन्ह है। और अगर इनकी बृहस्पति माउंट की बात की जाए, बेशक यहाँ पर बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही थी, लेकिन अगर यहाँ पर इनके बृहस्पति माउंट को देखा जाए तो इस माउंट के ऊपर काफी अच्छा क्रॉस बन रहा है। यह जो क्रॉस का चिन्ह है इसे काफी भाग्यशाली माना जाता है। बहुत कम लोगों के हाथों में इस माउंट के ऊपर इस तरह से पूरा एक्स का चिन्ह बनता है। ऐसे व्यक्ति काफी लकी रहते हैं, ऐसे धार्मिक नेचर के इंसान होते हैं जिनके हाथ पर इस तरह का चिन्ह बनता है। गुरु माउंट के ऊपर बनने वाला यह क्रॉस का चिन्ह व्यक्ति को काफी अच्छी फैमिली लाइफ भी देता है। यहाँ पर इस चिन्ह का होना व्यक्ति की लाइफ में शुरू में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। इनिशियली ऐसे व्यक्ति को अपनी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन यहाँ पर यह क्रॉस का चिन्ह होने से व्यक्ति की फैमिली लाइफ को भी प्रोटेक्शन मिलती है। ओवरऑल यह चिन्ह व्यक्ति को आध्यात्मिक बनाता है। ऐसे व्यक्ति की नॉलेज काफी अच्छी रहती है और विजडम और नॉलेज होने की वजह से ऐसा व्यक्ति समाज में काफी मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी पा लेता है। आगे आप देख सकते हैं इसी माउंट के ऊपर अपवर्ड जाने वाली रेखाएं आपको नजर आ रही होंगी। यहाँ पर दो रेखाएं आपको इस तरह से नजर आ रही होंगी। इस तरह की रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है। यह रेखाएं जितनी स्ट्रांग हो, जितनी लंबी हो, उतनी अच्छे रिजल्ट्स व्यक्ति को देती हैं और इनकी वजह से व्यक्ति की लाइफ में जो प्रोग्रेस है वो निरंतर बनी रहती है। आगे बात करते हैं इनके शनि माउंट की। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो शनि माउंट है बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं है, एक फ्लैट शनि माउंट यहाँ पर नजर आ रहा है। यह जो एरिया रहता है शनि माउंट का एरिया कहलाता है और इस माउंट के ऊपर यहाँ पर आपको एक हल्की शनि रेखा नजर आएगी। कुछ इस तरह की भाग्य रेखा यहाँ पर जो बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है कि लाइफ में काफी मेहनत रहेगी, काफी संघर्ष रहेगा। और यहाँ पर 36 की एज के बाद अगर आप देखोगे इस लाइन को मैं आपको एक बार दोबारा से दिखाना चाहूंगा, इस एरिया में 36 के आसपास की एज के बाद यह लाइन स्ट्रांग हो रही है और आगे फिर से ये कंटिन्यू हो रही है। तो बीच में कुछ वीकनेस आ रही है, यहाँ पर बिल्कुल लाइन कटी हुई नहीं है लेकिन थोड़ी सी कमजोर है, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है की एज में फिर से थोड़ी सी दिक्कतें लाइफ में आ सकती हैं, लेकिन ओल्ड एज इनकी अच्छी रहने वाली है क्योंकि यहाँ पर यह लाइन आगे चलकर कंटिन्यू कंटिन्यूअली आगे बढ़ रही है और क्लियर नजर आ रही है। ओवरऑल थोड़ी सी जो संघर्ष है वो इनकी लाइफ में यहाँ पर इनकी भाग्य रेखा की वजह से नजर आ रहा है। सूर्य माउंट की बात करते हैं तो सूर्य माउंट आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। सूर्य माउंट फ्लैट सूर्य माउंट है और सूर्य रेखा यहाँ पर बहुत ही छोटे साइज की नजर आ रही है। यहाँ पर कुछ इस साइज की सूर्य रेखा और उसके साथ साथ एक असिस्टेंट लाइन भी।
यह जो माउंट है, यह माउंट अगर उभरा हुआ हो और एक लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद हो, तभी व्यक्ति को बहुत ज्यादा नेम एंड फेम छोटी एज से मिलता है। लेकिन अगर यह माउंट नॉर्मल है, एवरेज है और इसके ऊपर बनने वाली जो सूर्य रेखा है वो भी यहाँ पर बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, तब ऐसे व्यक्ति को जो रिकॉग्निशन है, जो फेम है, वो आगे चलकर ओल्ड एज में चलकर मिलने की संभावना रहती है। तो यहाँ पर इनकी क्रिएटिविटी की वजह से इन्हें काफी अच्छी, काफी अच्छा फेम मिल सकता है, क्योंकि इनकी सूर्य फिंगर को हमने चेक किया, सूर्य फिंगर काफी अच्छी लेंथ में है, जो यहाँ पर इन्हें अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है। आगे देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर को। मरकरी फिंगर और मरकरी माउंट आप देख सकते हैं, मरकरी फिंगर इनकी काफी अच्छी लंबाई में है, जो हमने ऑलरेडी चेक किया है इनके कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए। और मरकरी माउंट को अगर हम देखें तो मरकरी माउंट यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट है, थोड़ी सी शाई नेचर रह सकती है, लेकिन यहाँ पर मरकरी लाइंस भी मौजूद हैं। कुछ इस तरह की हल्की, बहुत ही बारीक मरकरी लाइंस यहाँ पर मरकरी माउंट की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग होता है। ऐसे व्यक्ति की कैलकुलेशंस भी काफी अच्छी रहती हैं जिनके हाथ पे मरकरी रेखाएँ मौजूद हों। और ओवरऑल बहुत ज्यादा लंबी मरकरी रेखा का अभाव यहाँ पर नजर आ रहा है। आगे देखते हैं इनके, इनकी हार्ट लाइन को। हार्ट लाइन अगर आप देखें तो यहाँ पर बहुत अच्छी हार्ट, हार्ट की लाइन नजर आ रही है, जो कंप्लीटली यहाँ पर इनके गुरु माउंट तक पहुँच रही है। यह जो एरिया है यहाँ तक ये रेखा पहुँच आपको दिखाई दे रही है, यह बृहस्पति माउंट का एरिया है और जिनकी भी हार्ट की लाइन बृहस्पति माउंट तक पहुँच जाती है, जैसे यहाँ पर यह इसकी एंडिंग हार्ट की लाइन की बृहस्पति माउंट पे हो रही है, तो ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं, काफी लॉयल एंड ऑनेस्ट टाइप की पर्सनैलिटीज रहती हैं ऐसे व्यक्ति की। और जिस तरह से एक अच्छा कर्व इनकी हार्ट की लाइन बना रही है, यह रेखा इंडिकेट करती है कि थोड़ी इमोशनल और केयरिंग टाइप की नेचर इनकी रहेगी और कोई भी नेगेटिव चिन्ह मुझे इनकी हार्ट की लाइन पे नजर नहीं आ रहा। काफी क्लियर हार्ट की लाइन यहाँ पर इन्हें एक अच्छी हार्ट की हेल्थ भी देने वाली है। आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से चलती हुई और थोड़ा सा झुकाव नीचे की तरफ। जब भी माइंड की लाइन का झुकाव मून एरिया की तरफ होता है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एंडिंग पॉइंट से यह रेखा थोड़ा सा नीचे की तरफ झुक रही है, तो यह दर्शाती है कि व्यक्ति की इमेजिनेशन करने की पावर काफी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति कल्पनाशील होते हैं, कल्पनाएँ काफी करते हैं। अगर ज्यादा डिप हो तो ऐसे व्यक्ति राइटर बन सकते हैं, किसी न किसी तरह की आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और कुछ आर्टिस्टिक काम करने की कैपेबिलिटी रहती है। और यहाँ पर भी ऐसी संभावनाएँ रहेंगी, इनके भीतर कुछ ऐसी कैपेबिलिटीज होनी चाहिए, क्योंकि यह रेखा थोड़ा सा डिप ले रही है, थोड़ा सा झुक रही है और ओवर इमेजिनेशन भी व्यक्ति के भीतर आ जाती है। अगर यह रेखा ज्यादा झुक जाए तो बहुत ज्यादा इमेजिनेशन हो जाती हैं, जो माइंड की हेल्थ के लिए अच्छी नहीं मानी जाती। और अगर मीडियम जैसे यहाँ पर नजर आ रही है तो यहाँ पर यह बहुत ज्यादा कल्पनाशीलता नहीं देगी, एक एक बैलेंस्ड इमेजिनेशन इनके भीतर रहने वाली है। ओवरऑल कोई भी मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर इनकी लाइन ऑफ़ माइंड के ऊपर नज़र नहीं आ रही। तो चलिए आगे देखते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ़ लाइफ को। लाइफ की लाइन को अगर आप चेक करते हैं तो इसके ऊपर अपवर्ड जाने वाली काफ़ी सारी रेखाएँ नज़र आ रही हैं जो प्रोग्रेस को इंडिकेट करती हैं। यहाँ पर आपको नज़र आएगा कुछ इस तरह से नीचे से ऊपर की तरफ़ चलने वाली रेखाएँ। यह रेखाएँ व्यक्ति को अच्छी प्रोग्रेस दिलवाने में हेल्पफुल होती हैं और इसी तरह से अगर कोई रेखा लाइफ लाइन से नीचे की तरफ़ चले, जैसे आप यहाँ से देख सकते हैं, ऐसी रेखाएँ व्यक्ति को ट्रैवलिंग दिलवाती हैं। ऐसा व्यक्ति लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग करता है और इवन फॉरेन ट्रैवलिंग के चांसेस भी बढ़ जाते हैं ऐसी रेखाएँ होने से। और जब भी लाइफ लाइन के अंत में इस तरह से फ़िश या काउंच का चिन्ह बने, जैसे यहाँ पर देखते हैं कंप्लीट चिन्ह नहीं है, कंप्लीट चिन्ह कुछ इस तरह से बनता अगर यह और लंबा हो जाता और आगे चलकर यह संभावना रहेगी इसके कंप्लीट होने की भी, लेकिन यहाँ पर यह अधूरा चिन्ह भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देता है। ऐसे व्यक्ति को इनहेरिटेड वेल्थ मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं जिनके हाथ में इस तरह का चिन्ह, फिश जैसा चिन्ह लाइफ लाइन के बिल्कुल अंत में हो, और फॉरेन ट्रैवल के चांसेस और सडन वेल्थ गेन्स भी ऐसे व्यक्ति की लाइफ में होने की संभावना रहती है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनकी लाइफ लाइन की लंबाई काफ़ी अच्छी है, इस वजह से 80 प्लस की एज रहेगी। यह जो लाइन आप देख सकते हैं लगभग यहाँ तक पहुँचती हुई, काफ़ी अच्छी लेंथ में इस लाइन का होना व्यक्ति को एक लंबी एज देता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी अच्छी और हेल्दी एज को एंजॉय कर पाते हैं। और शुक्र माउंट अगर इनका देखा जाए तो यहाँ पर काफ़ी उभरा हुआ है। यह जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। शुक्र एरिया का इस तरह से उभरा हुआ होना व्यक्ति को थोड़ा खर्चीला बना सकता है। ब्रांड कॉन्शियस ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं, ब्रांडेड चीज़ें खरीदने के शौकीन और काफ़ी लग्जरी चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा शौक ऐसे व्यक्ति को होता है जिनका शुक्र माउंट काफ़ी स्ट्रांग हो। और यहाँ पर एक आपको यव का साइन अंगूठे पे नजर आ रहा होगा। इस तरह का जो यव है, जिसको यह जो रिंग रहती है अंगूठे के बिल्कुल इस साइड पे, इसको फेमली रिंग कहा जाता है। इस तरह का यव अगर स्ट्रांग यव किसी के हाथ में यहाँ पर बन रहा हो तो यह संभावना रहती है कि ऐसे व्यक्ति के पास एक एक पुत्र जरूर होता है। तो यहाँ पर यह मेल चाइल्ड की इंडिकेशन मानी जाती है जिनके भी हाथ के ऊपर इस तरह का यव का साइन हो। और अगर इनके चंद्र माउंट को देखा जाए तो चंद्र माउंट पे कोई भी दिक्कत मुझे यहाँ पर नजर नहीं आ रही। चंद्र माउंट यहाँ पर काफी क्लियर है। हल्की सी एंग्जाइटी की लाइंस यहाँ पर मौजूद हैं जिस वजह से माइनर एंग्जाइटी रह सकती है, लेकिन यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लमेटिक चिन्ह नजर नहीं आ रहा। और अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ जैसे यह रेखा है या यह रेखा है, यह इन्हें लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग काफी करवाएँगी। और माइंड की लाइन का थोड़ा सा झुका हुआ होना इन्हें थोड़ा बहुत स्ट्रेस दे सकता है, लेकिन ओवरऑल इस रेखा का इस तरह से झुका हुआ होना इनके लिए बेनिफिट भी रहेगा क्योंकि काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी इनके भीतर इसकी वजह से आने वाली हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।